तो स्वागत है आपका MP ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर और आज हम आपके सामने एक नए ज़िले के साथ उपस्थित हैं। आज का हमारा टॉपिक है ज़िला सीहोर। ठीक है तो बिना देरी किए चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सीहोर ज़िला भोपाल संभाग में आता है। देख सकते हैं आप सीहोर की लोकेशन, ये किसी भी राज्य को टच नहीं करता है। और ज़िलों की बात करें तो भोपाल, रायसेन, होशंगाबाद, हरदा, देवास और शाजापुर शाजापुर और राजगढ़ ज़िले से इसकी सीमाएँ लगती हैं, ठीक है। तो ये पूछा नहीं जाता है, बस आपको लोकेशन याद रखनी है। मैं आपको, मैंने जब आपको भोपाल पढ़ाया है, रायसेन पढ़ाया तो उसमें बता दिया था कि जो ये भोपाल संभाग है पूरा पूरा भोपाल स्टेट का पार्ट हुआ करता था 1956 से पूर्व। ये पार्ट बी था मध्य प्रांत, ये रीवा <clears throat> जो पार्ट सी था जिसकी कैपिटल रीवा थी, और ये था पार्ट ए यानी कि CP and Berar, central province and Berar का क्षेत्र हुआ करता था। ये था हमारा भोपाल स्टेट। तो जो सीहोर जिला है ये भोपाल स्टेट का भाग हुआ करता था। और जो भोपाल है, आपको पता होगा 1956 में जब 1 नवंबर 1956 में मध्य प्रदेश का गठन हुआ था, तब भोपाल कैपिटल थी। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या थी? भोपाल। लेकिन भोपाल जिला नहीं था, भोपाल सीहोर जिले की तहसील थी, जो आगे चल के 1972 में यानी कि 1972 में 26 जनवरी 1972 को एक ज़िले के रूप में आया। तो सीहोर से अलग होकर ही भोपाल जिला बना है। कब बना है? तो 26 जनवरी 1972 को, ठीक है। इस दो को हमने अंडरलाइन किया था और दो का मतलब क्या था कि यहाँ पर दो ज़िले बने थे, भोपाल और राजनांदगांव, ठीक है। तो इतना हमने पढ़ लिया है। फिर मैंने आपको जब चंबल संभाग पढ़ाया था तो चंबल संभाग में मैंने आपको बताया था मिट्टी कौन सी बताई थी यहाँ पर, कछारी मिट्टी और जलोढ़ मिट्टी। सेम ग्वालियर संभाग में हमने पढ़ा तो कौन सी मिट्टी पढ़ी, कछ कछारी मिट्टी और जलोढ़ मिट्टी पढ़ी। अब यहाँ पर भोपाल संभाग के अंदर आपको मिलेगी कौन सी मिट्टी, काली मिट्टी। ये मैं इसलिए यहाँ पर इकट्ठा करके बता रहा हूँ क्योंकि आपको कंफ्यूज नहीं होगा। भोपाल संभाग का कोई भी जिला पूछेगा तो आपको लगा देना है कौन सी मिट्टी, काली मिट्टी। फिर हमने यहाँ पर मुरैना मतलब कि चंबल संभाग में कौन सी जनजाति पढ़ी, तो सहरिया, ठीक है। इसका मतलब सिप्पू ग्वालियर संभाग में भी क्या पढ़ी, सहरिया। तो भोपाल संभाग में भी कौन सी है, सहरिया है, ठीक है। भोपाल संभाग के सभी जिलों में कौन कौन सी पाई जाएगी जनजाति, सहरिया। सीहोर जिले में, ठीक है, सीहोर जिले में कोरकू जनजाति यहाँ से मिलना शुरू हो जाती है। देख सकते हैं जो सीहोर जिला है वो उज्जैन संभाग की तरफ टच होता है, ठीक है, उज्जैन संभाग से टच हो रहा है। तो मेनली जो कोरकू जनजाति है वो मिलती है हमको उज्जैन संभाग में, लेकिन सीहोर जिला लगा हुआ जिला है इसलिए यहाँ पर भी कोरकू जनजाति पाई जाती है, ठीक है। तो मुख्यतः अगर आपसे जनजाति पूछी जाए तो सीहोर जिले में आपको बतानी है कोरकू जनजाति।
ठीक है, तो इतना हमारा कंफर्म हो गया। यहाँ पर कौन सी जनजाति? सीहोर में कोरकू मिल जाएगी, कुछ मात्रा में राजगढ़ में भी मिल जाएगी, क्योंकि देखिए ये भौगोलिक पार्ट जो है, सीमाएं तो हमने बनाई है ना, मतलब कि सीमा इस तरह से कि इतना ज़िले की सीमा यहाँ से राजगढ़ होगा, इस यहाँ से ये होगा, लेकिन ये प्राचीन काल की जनजातियाँ हैं, ये जहाँ पहले से रह रही हैं वहाँ वहीं रहेंगी। तो अगर उज्जैन संभाग में कोई जनजाति पाई जा रही है तो वो उसके आसपास के ज़िले में भी पाई जाएगी। ठीक है, जिस तरह से सहरिया यहाँ पर है तो यहाँ पर भी है, मतलब चंबल में है तो ग्वालियर में भी और भोपाल संभाग में भी है। ठीक है, तो सीहोर ज़िले में मेनली कोरकू जनजाति को पढ़ेंगे और भोपाल संभाग के जो बाकी के ज़िले हैं रायसेन, भोपाल, विदिशा, राज राजगढ़, इन सब में आप, आपको कौन सी जनजाति मिली है? तो सौर जनजाति, सहरिया जनजाति, ये हमने पढ़े हैं। ठीक है, इसी तरह इसी क्रम में अब ये तो जो चंबल और ग्वालियर संभाग था ये था बुंदेलखंड का पार्ट। ठीक है, तो यहाँ मेनली बोली में कौन सी मिलती थी आपको? बुंदेली मिल जाती थी। ठीक है, लेकिन जो हमारा भोपाल संभाग है अब यहाँ से शुरू हो जाती मालवी। कौन सी? मालवी। बोली में आपको लगाना है क्या? मालवी। मालवी मतलब कि भोपाल संभाग के किसी ज़िले में पूछे कौन सी बोली बोली जाती है तो आप लगा देंगे मालवी। बुंदेली कहाँ पर? तो ग्वालियर और चंबल संभाग में। और यहाँ सागर संभाग अब हम उस तरफ जब पढ़ेंगे तब बताएंगे आपको, मेनली आप अभी इनको याद रखिए। ठीक है, फिर इसके बाद इसके बाद हमने यहाँ पर देखा सहरिया जनजाति हो गई, यहाँ पर कोरकू मिल जाएगी और सहरिया जनजाति। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं तहसीलों को। तो गठन मैंने आपको बता दिया 1956 में हुआ था, 1 नवंबर 1956 को ही जब मध्य प्रदेश का गठन हुआ है 1 नवंबर 1956 को, तभी सीहोर जिले को मध्य प्रदेश का भाग बनाया गया या मिला लिया गया। ठीक है, भोपाल स्टेट का भाग था, ये भी मैं बता चुका हूँ। फिर इसके इतिहास के बारे में कुछ चीज़ें जान लेते हैं। तो सीहोर को पूर्व में सिद्धपुर, है ना, लिख देता हूँ यहाँ पर, किस नाम से जाना जाता था? सिद्धपुर के नाम से जाना जाता था सीहोर को। फिर सीहोर जिले के सारू मारू में एक विशाल लेख स्थित है। यहाँ सारू मारू एक प्लेस है, यहाँ पर एक विशाल लेख स्थित है जिससे पता चलता है कि अशोक, अशोक कौन है? तो मौर्य काल, मौर्य डायनेस्टी से संबंध है उनका, मौर्य डायनेस्टी के तीसरे राजा हैं वो। ठीक है, पहले कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य, फिर बिंदुसार और उसके बाद अशोक। तो जो मैं अभी बता रहा था सारू मारू, ठीक है, सारू मारू में एक विशाल लेख स्थित है जिससे पता चलता है कि यहाँ अशोक, सम्राट अशोक के पुत्र और पुत्री आए थे। ठीक है, सम्राट अशोक के पुत्र और पुत्री आए थे सीहोर जिले में, यानी कि मध्य प्रदेश के सीहोर जिले में अशोक के पुत्र और पुत्री आए थे। ये किस लेख से पता चलता है? तो सीहोर जिले के सारू मारू अभिलेख से पता चलता है कि यहाँ पर अशोक के पुत्र पुत्री आए थे। ठीक है, फिर तो इसका हमने प्राचीन नाम जान लिया, सारू मारू लेक की महत्व का महत्व जान लिया। अब इसके इतिहास में एक बात और है जो मुगसुद्दीन द्वारा निर्मित जामा मस्जिद है, ठीक है। कौन सी मस्जिद? जामा मस्जिद। जामा मस्जिद का नाम सुना होगा आपने। तो जामा मस्जिद कहाँ पर है? ये है हमारी सीहोर जिले में, ठीक है। किसने निर्माण किया था? तो इसका निर्माण किया था मुगुसुद्दीन, मुगुसुद्दीन द्वारा निर्मित एक जामा मस्जिद सीहोर जिले में स्थित है, ठीक है। इसके बाद फिर चंद्रगुप्त विक्रमादित्य का नाम सुना होगा आपने। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य इन्हीं को बोलते हैं चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक है। गुप्त डायनेस्टी से हैं ये लोग। ये तो सीहोर जिले के गोपालपुर पुर में सिद्ध गणेश मंदिर, ठीक है, आगे पढ़ेंगे हम इसको। जो सीहोर जिले के गोपालपुर में सिद्ध गणेश मंदिर है, इसका निर्माण किसने किया था या किसने करवाया था? तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वितीय ने, ठीक है। तो इतना हो गया इसके इतिहास के बारे में। फिर एक घटना और है जो पूछी भी जाती है एग्जाम में, मैक्सिमम एग्जाम में पूछी गई है कि सीहोर जिले के दशहरा, दशहरा मैदान में देशभक्त चैन सिंह और अंग्रेज एजेंट मैड हॉक के बीच युद्ध हुआ था। देशभक्त कौन है? चैन सिंह। सीहोर जिले के दशहरा मैदान में चैन सिंह और मैड हॉफ, ठीक है, मैड हॉफ के बीच में क्या हुआ था? युद्ध हुआ था, जिसमें चैन सिंह शहीद हो गए थे और इनकी चैन सिंह की समाधि यहीं पर बनी हुई है, ठीक है, दशहरा मैदान में, सीहोर जिले के दशहरा मैदान में समाधि बनी है किसकी? चैन सिंह की, शहीद चैन सिंह की। और ये किससे लड़े थे? तो अंग्रेज एजेंट मैड हॉक से। इतना आपको याद रखना है। जान लिया हमने किसका? सीहोर जिले का। प्राचीन नाम मैंने आपको बता दिया, प्राचीन नाम सिद्धपुर था और सीहोर जिले का लंबा अतीत है। शैव, शाक्त, जैन, वैष्णव, बौद्ध और नाथ पुरोहित ने सीहोर को अपने महत्वपूर्ण ध्यान की महत्वपूर्ण स्थान बनाया। तो ये सब पूछा नहीं जाता है, ठीक है। मेनली ये फैक्ट जरूर याद रखना कि मध्य प्रदेश के गठन के बाद राज्य की राजधानी भोपाल सीहोर जिले का एक हिस्सा था, यानी कि तहसील थी। 1972 में इसका विभाजन हुआ सीहोर जिले का और एक नया जिला भोपाल बना, ठीक है। सीहोर जो है अवंती, जो हमारे महाजनपद हैं, अवंती का अभिन्न अंग है, ठीक है, अभिन्न अभिन्न अंग रहा है। और बाद में यह मगध राजवंश, चंद्रगुप्त प्रथम, हर्षवर्धन, अशोक महान, राजा भोज, पेशवा प्रमुखों, रानी कमलावती और भोपाल राजवंश के नवाबों के संरक्षण में था, ठीक है। फिर इसके बाद Sehore British East India Company के राजनीतिक एजेंटों और निवासियों का मुख्यालय बना रहा, ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट है। इसके बाद तहसीलें देख लीजिए, तो इसमें सीहोर, इछावर, आष्टा, बुधनी, नसरुल्लागंज, रेहटी, श्यामपुर और जावर, इस तरह से आठ तहसीलों से मिलकर बना है सीहोर जिला, ठीक है।
मेनली जो इसमें पूछी जाने वाली तहसील है वो सीहोर ज़िले से ही पूछी जाती है, और एक बुधनी, ठीक है। बुधनी क्यों, बुधनी तहसील क्यों फेमस है? तो बुधनी विधानसभा से ही चयनित होते हैं कौन? हमारे वर्तमान सीएम शिवराज सिंह चौहान, यही बुधनी से, बुधनी विधानसभा सीट से चुनाव लड़ते हैं, ठीक है। और बुधनी में ही रेलवे स्लीपर का कारखाना है, बुधनी में रेलवे स्लीपर का कारखाना है, स्लीपर मतलब डिब्बे बनाने का कारखाना है। और सीहोर, सीहोर किस लिए फेमस है? तो आपको पता होगा जो मध्य प्रदेश का एकमात्र आवासीय खेल विद्यालय है वो है सीहोर में, ठीक है। बाकी आगे के फैक्ट अपन पढ़ते हैं। तो ये थाउजेंड टाइम पूछा गया है कि मध्य प्रदेश का एकमात्र आवासीय खेल विद्यालय कौन सा है, कहाँ पर है? तो ये है सीहोर में। रेलवे स्लीपर का कारखाना कहाँ पर है? बुधनी में, ठीक है। फिर है कोलार नदी सीहोर में बहती है। तो कोलार नदी मैंने आपको पढ़ाया था कि इससे जब भोपाल पढ़ रहे थे तो मैंने आपको बताया था कोलार नदी भोपाल और सीहोर, ठीक है, कोलार नदी भोपाल और कोलार नदी में जो परियोजना है वो भोपाल और सीहोर दोनों इससे लाभान्वित होते हैं। और कोलार नदी पर जो मेनली पूछा जाए अगर कि कोलार परियोजना कहाँ पर है तो ये लगाएंगे आप सीहोर, ठीक है, भोपाल नहीं लगाएंगे, कहाँ लगाएंगे? सीहोर। नेक्स्ट, फिर इसके बाद जो कोलार नदी है ये नर्मदा की सहायक नदी है और यहाँ पर पार्वती और नर्मदा ये नदियाँ भी प्रवाहित होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सिंचाई परियोजना, तो वही कोलार परियोजना है। यहाँ पर कोलार परियोजना सत्तर परसेंट पानी इसी परियोजना से मिलता है सीहोर को और इसी परियोजना से मिलता है भोपाल को भी, ठीक है। भोपाल को भी सत्तर परसेंट पानी जो पीने का पानी है इसी परियोजना से मिलता है और इसी से सीहोर को भी मिलता है। फिर है नेशनल हाईवे की बात कर लीजिए, तो जब आपको मैंने भोपाल पढ़ाया था तो भोपाल में हमने क्या देखा था? भोपाल में आपने देखा था एन एच एट्टी सिक्स, ठीक है, एन एच एट्टी सिक्स देखा था। यहाँ मैंने आपको बताया था कि भोपाल से एन एच एट्टी सिक्स इस तरह से नीचे आता है, है ना, नीचे तो सीहोर में भी जाएगा। तो यही एक है जिसको याद रखना है आपको, एन एच एट्टी सिक्स को। भोपाल सीहोर से कौन सा नेशनल हाईवे गुजरता है? एन एच एट्टी सिक्स, जो कि भोपाल से भी गुजरता है। देखिए जो बड़े-बड़े राज्य राज्य नहीं ज़िले हैं, बड़े-बड़े ज़िले हैं, उनसे गुजरने वाले नेशनल हाईवेज पूछे जाते हैं। इसलिए एन एच एट्टी सिक्स जो कि भोपाल से भी गुजरता है, भोपाल की ओर से फिर यहाँ सीहोर ज़िले से होते हुए आगे निकल जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं N H one forty six B है और ये है एन एच सेवन सात सौ बावन सी, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट नहीं है, सिर्फ एन एच एट्टी सिक्स को याद रखना, भोपाल से सीहोर में आता है। तो मैंने आप, अभी आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया कि काली मिट्टी भोपाल संभाग में कौन सी मिट्टी मिलेगी आपको? काली मिट्टी। काली मिट्टी मध्य प्रदेश के भूभाग में पाई जाने वाली सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। फिर काली मिट्टी लोहे और चूने की मात्रा अधिक होती है काली मिट्टी में, इसलिए इसका रंग काला होता है। और पानी पड़ने पर यह मिट्टी चिपकती है एवं सूखने पर बड़ी-बड़ी दरारें पड़ जाती हैं। तो ये सब नहीं पूछा जाएगा, आपको सिर्फ ये पूछा जाएगा कि जल जल शोधने की, जल सोखने की अधिकतम क्षमता है ना, जल अवशोषण क्षमता किसमें होती है, किस मिट्टी में होती है? काली मिट्टी में। लोहे और चूने की मात्रा के कारण इसका काला रंग होता है, ये इंपॉर्टेंट है। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी पाई जाती है? काली मिट्टी। काली मिट्टी किस फसल से संबंधित है या किस फसल के लिए सर्वाधिक उपयोगी है? तो कपास के लिए है, ठीक है। और इसमें नाइट्रोजन तत्व की कमी होती है, किसमें? काली मिट्टी में। क्षारीय मिट्टी है, आपको बताया था 7.5 से 8.5 मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा गया 7.5 से 8.5 इसका पीएच मान होता है। देखिए 7 से अगर ऊपर है तो क्षारीय होगी, ठीक है, 7 से कम होती तो अम्लीय होती, तो ये क्षारीय मिट्टी है। और वायु संचरण तथा जल निकास की समस्या नहीं होती इसमें, ये सब नहीं पूछा जाता है। इसके बाद वन एवं वन्यजीव में आपको सिर्फ इतना इंपॉर्टेंट है कि आप यहाँ के वनों का प्रकार याद रखें, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, ठीक है। तो चाहे आपको चंबल पूछे, ग्वालियर पूछे, भोपाल पूछे, यहाँ पर एक ही प्रकार के वन पाए जाते हैं जिसका नाम है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, इन्हीं को बोलते हैं कटीले वन, ठीक है। सीहोर जिले में बुदनी क्षेत्र में बासमती चावल लगाया जाता है। बासमती जो कि अभी करंट से भी रिलेटेड है, बासमती चावल का जो जीआई टैग है, जीआई टैग पाकिस्तान को दिया गया है, ठीक है, पाकिस्तान को जीआई टैग मिला है बासमती चावल के लिए। तो ये बुदनी क्षेत्र में सबसे ज़्यादा उगाया जाने वाला चावल है बासमती चावल, ये प्रदेश में प्रसिद्ध है इसके लिए, ठीक है, बासमती चावल के लिए। फिर सरबती गेहूँ तो आप एक्सपोर्ट करता है मध्य प्रदेश, तो मैक्सिमम जिलों जिलों में ये पाया जाता है, ठीक है। खनिज इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर बेराइट्स यानी कि बेरियम सल्फेट पाया जाता है, और बेरेट, सेलेस्टीन, एग्लेसाइट, एग्लेसाइट और एनहाइड्राइट पाया जाता है, ठीक है। तो इतना इतना अपन को याद रखना है। फिर औद्योग औद्योगिक परिदृश्य में तो मैं आपको बता चुका हूँ रेलवे स्लीपर का कारखाना कहाँ पर है, तो ये बुदनी में है यानी कि सीहोर में। और यहाँ पर एक आईटीसी फूड पार्क विकसित करने के लिए योजना चालू हो रही है। औद्योगिक क्षेत्र में आईटीसी को 55 एकड़ भूमि आवंटित की गई है, इस पर आईटीसी फूड पार्क विकसित करेगी, ठीक है। फिर है हमारा जनजाति, तो मैंने अभी आपको बताया क्योंकि ये चम उज्जैन संभाग को टच करता है सीहोर जिला, इसलिए इसमें कोरकू जनजाति पाई जाती है, ठीक है। कोरकू जनजाति देख लीजिए कहाँ कहाँ पाई जाती है, तो ये सीहोर, होशंगाबाद मुख्य रूप से लिखा है, ठीक है। बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी जिले के अनेक गांव में निवास करती है। फिर है कोरकू का अर्थ क्या होता है, तो मानवों का समूह। कोरकू का अर्थ होता है मानवों का समूह। ये सब पूछे जाते हैं इसलिए मैं इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यह जनजाति सतपुड़ा पर्वत क्षेत्रों में निवास करती है। सतपुड़ा पर्वत क्षेत्र जब अपन भौतिक भौतिक वर्गीकरण पढ़ेंगे, ठीक है, टॉपिक वाइज में, तो आपको बाकायदा वहाँ पर जनजातियाँ, कौन सी जनजाति कहाँ पाई जाती है, कौन से वन कहाँ पाए जाते हैं, मानसून कैसा है, या फिर ये पर्वत पठार क्षेत्र, अपना पठार क्षेत्र है मध्य प्रदेश, तो कौन सा पठार कहाँ पर है, ठीक है, जो सात सात भागों में बटा है हमारा भौगोलिक रूप से, तो इसको हम पढ़ेंगे, ठीक है, तो टेंशन नहीं लेना है। इसके बाद मैंने आपको बताया था भोपाल संभाग की मुख्य बोली कौन सी है, तो मालवी है। चंबल में बताया था कौन सी, बुंदेली, सहरियाई। ग्वालियर में क्या बताया, सहरियाई बुंदेली, क्योंकि वो बुंदेलखंड का पार्ट था। यहाँ पे पाई जाती है मालवी बोली, ठीक है। नीचे दिया भी है इंदौर, उज्जैन, सीहोर, देवास, रतलाम एवं धार में बोली जाती है मालवी, ठीक है। फिर है भवई लोकनाट्य, तो यह नाट्य मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में मुख्यतः झाबुआ, धार, रतलाम, उज्जैन, सीहोर के आसपास भीलों तथा कोरकू द्वारा आयोजित किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। भवई लोकनाट्य किन जनजा किस जनजाति से संबंधित है, तो कोरकू और भील जनजाति से। कोरकू और भील जनजाति से संबंधित है भवई लोक नाट्य। फिर प्रमुख पर्यटन स्थल है तो गणेश मंदिर सीहोर में है, ठीक है, याद रख लीजिएगा। इसको बनवाया किसने था, तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य यानी कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने बनवाया था, ठीक है। पेशवा बाजीराव ने नवीनीकृत किया, तो ये सब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर इसके बाद है कुंवर चैन सिंह की समाधि कहाँ पर है, तो ये भी कहाँ है, हमारे सीहोर में है। कुंवर चैन सिंह की समाधि आपको मैंने शुरू में स्टार्टिंग में बताया कि सीहोर जिले के दशहरा वाला मैदान में देशभक्त चैन सिंह और अंग्रेज एजेंट मैड हॉक के बीच युद्ध हुआ था, यहीं पर चैन सिंह की समाधि बनी हुई है, ठीक है। फिर प्रमुख पर्यटन स्थल है विंध्यवासिनी माता मंदिर सकलनपुर, सकलनपुर में विंध्यवासिनी माता का मंदिर है। और फिर इसके बाद है सारू मारू के बारे में भी मैंने आपको एक फैक्ट बताया कि यहाँ पर सारू मारू किस लिए फेमस है, तो यहाँ पर जो एक अभिलेख है, ठीक है, सारू मारू का जो अभिलेख है, इससे पता चलता है कि अशोक के पुत्र और पुत्री यहाँ पर आए थे सारू मारू अभिलेख से। फिर सारू मारू में एक प्राचीन मठ परिसर और बौद्ध गुफाओं का पुरातात्विक स्थल भी है, ठीक है। फिर इसके बाद ये बुधनी तहसील के ग्राम गुराडिया के पास स्थित है सारू मारू, तो सारू मारू इंपॉर्टेंट है, कहाँ, सीहोर जिले में। फिर है अन्य स्थल में देख सकते हैं all centre centres all saints church, Delawadi Ratapani वन्यजीव अभ्यारण्य तो कभी नहीं पूछा जाएगा क्योंकि रातापानी अपन रायसेन में पढ़ चुके हैं। अब अमलेश्वर महादेव मंदिर है, टपकेश्वर महादेव मंदिर है, ठीक है। तो ये सब पटवारी वाले मंदिरों को ज़्यादा पढ़ा करें। प्रसिद्धि के कारण देख लेते हैं आप अपन लोग, तो माता पार्वती के रूप में सलकनपुर में शक्तिपीठ है, जो विंध्यवासिनी का मंदिर बताया ना सक, सकलनपुर में, यहाँ पर शक्तिपीठ है। सीहोर में कुंवर चैन सिंह की छतरी स्थित है, तो कुंवर चैन सिंह जो कि शहीद हैं, ठीक है, इनका मैड हॉक, अंग्रेज एजेंट मैड हॉक से युद्ध हुआ था, इनके बारे में कुछ भी पूछा जाए आपको सीहोर लगाना है। रातापानी अभ्यारण्य रायसेन जिले में, ठीक है। फिर प्रमुख बिंदु इसके पढ़ लीजिए, तो सीहोर पूर्व नाम सिद्धपुर है। फिर नदी सीवान, नदी सीवान के नाम पर एक अभिलेखानुसार है, और जामा मस्जिद है यहाँ पर मुगुसुद्दीन शाह द्वारा निर्मित, बेगम सिकंदरा जहान द्वारा जीर्णोद्धार हुआ है इसका। जो सिकंदरा जहान है, बेगम सिकंदरा जहान है, इनके द्वारा जीर्णोद्धार हुआ था और मुगुसुद्दीन शाह द्वारा निर्मित है जामा मस्जिद। कहाँ? सीहोर में। ये सिकंदर जहाँ बेगम आपने सुना, भोपाल की जो चार बेगम पढ़ी थी उनमें से एक है। मध्ययुगीन जैन मंदिर यहीं पर है। उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले निजाम मशरिफ कहलाता था। उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले सीहोर निजाम मशरिफ कहलाता था। ठीक है, तो इस तरह से फिर सीहोर ब्रिटिश काल में अंग्रेजों की छावनी रहा है और सीहोर हाई सेकेंडरी स्कूल में शिक्षा प्राप्त करने वालों में प्रमुख हस्तियाँ, तो प्रमुख हस्तियों के नाम याद रख लेना क्योंकि पूछा जाता है कि इनका संबंध किस राज्य से है। तो मोहम्मद हिदायतुल्ला जो हमारे मध्य प्रदेश की हाई कोर्ट के पहले मुख्य न्यायाधीश हुए हैं, मोहम्मद हिदायतुल्ला बाद में ये सुप्रीम कोर्ट के भी मुख्य न्यायाधीश बने, राष्ट्रपति बन चुके हैं, उपराष्ट्रपति बन चुके हैं। ठीक है, तो मोहम्मद हिदायतुल्ला का संबंध सीहोर जिले से है। पूर्व मुख्य सचिव एम के ब्रांच, एम के ब्रांच यहीं से हैं। फिर सीहोर की आष्टा तहसील से पार्वती नदी निकलती है। ठीक है, पार्वती नदी का उद्गम स्थल है कौन? सीहोर जिले के आष्टा तहसील से। तो इतना इंपॉर्टेंट याद रखना कि सीहोर जिले से निकलती है पार्वती नदी। सकलनपुर में मेला लगता है और यहीं पर क्या है, खंडपीठ है, जिसको अपने विंध्यवासिनी माता के मंदिर के नाम से जानते हैं सकलनपुर, यहाँ पर मेला लगता है। फिर है सीहोर जिले के पान गुड़रिया बुधनी के अशोक के अभिलेख प्राप्त, प्राप्त हुए हैं। अशोक के अभिलेख प्राप्त हुए हैं कहाँ से? पान गुड़रिया से, यानी कि सीहोर जिले के सारू मारू से। ठीक है, उसी से पता चलता है कि अशोक के पुत्र पुत्री यहाँ आए थे। और सीहोर में स्थित शुगर मिल का नाम भोपाल शुगर मिल्स रहा है। भोपाल शुगर, भोपाल शुगर मिल्स का नाम अगर पूछा जाता है तो वो सीहोर जिले में है। ठीक है, फिर सीहोर में कोलार नदी का उद्गम व कोलार जलाशय परियोजना है, पढ़ चुके हैं इसको। सरबती गेहूं का निर्यात विदेशों में होता है, यहाँ के गेहूं का निर्यात जो सरबती गेहूं है। और सीहोर के पंकज सुधीर को उनके उपन्यास ये वो शहर तो नहीं के लिए भारतीय ज्ञानपीठ का नवलेखन पुरस्कार मिला है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये वो शहर तो नहीं के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार, भारतीय ज्ञानपीठ का नवलेखन पुरस्कार मिला है किसको? सीहोर के पंकज सुधीर को। ठीक है, इतना याद रखना। कुंवर चैन सिंह मैं आपको बता चुका हूँ अठारह सौ सत्तावन में, और इनका, इनकी समाधि है यहाँ पर जो सीहोर जिले के दशहरा, दशहरा वाला मैदान है, वहाँ पर समाधि है इनकी। और देश का प्रथम आवासीय खेल विद्यालय मोस्ट इंपॉर्टेंट है, थाउजेंड टाइम पूछा जा चुका है। और पतंजलि की कर्म स्त्री कौन है? तो ये है सीहोर जिला। ठीक है, इस तरह से हमारा यहाँ पर सीहोर जिला कंप्लीट होता है। यहाँ पर <clears throat> जो भोपाल, ये भोपाल शुगर मिल्स है ना, भोपाल शुगर मिल्स ये बरलाई में है, सीहोर जिले के बरलाई में मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी सहकारी शक्कर कारखाना जिसको भोपाल शुगर मिल्स के नाम से जाना जाता है, स्थापित है। ठीक है, तो आई थिंक इससे बाहर कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। अगर पूछा जा सकता है तो गोपालपुर का जो गणेश मंदिर है, यहाँ पर उज्जैनी के राजा चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वारा निर्मित है गणेश मंदिर, ये पूछा जा सकता है। और ट्रैक्टर प्रशिक्षण केंद्र, ठीक है, लिख देता हूँ मैं ट्रैक्टर, क्योंकि ये पूछा गया क्वेश्चन है। ट्रैक्टर प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर है? तो ट्रैक्टर प्रशिक्षण केंद्र है हमारा सीहोर जिले में। ठीक है, सीहोर जिले में है ट्रैक्टर प्रशिक्षण केंद्र।
लाभ देने वाली अगर परियोजनाएं हैं तो हमने बारना परियोजना पढ़ी, कहाँ पर? सीहोर में। कोलार परियोजना पढ़ी और नर्मदा घाटी परियोजना पढ़ ली है, ठीक है। और ये भी पढ़ा कि सीहोर जिले की बुधनी विधानसभा क्षेत्र से मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान निर्वाचित हुए हैं, ठीक है। इसके अलावा और कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, इतना इतना काफ़ी है। तो यहाँ पर हम समाप्त करते हैं। jai hind, जय भारत।